तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग One UI 2.0 में या सैमसंग का कोई सा भी आपके मोबाइल में One UI हो या सैमसंग का कोई सा भी हैंडसेट हो, उसके अंदर आपको डिस्प्ले सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है। सेटिंग के ऑप्शन में आपको एक डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है एंड उसके अंदर बहुत सारे फीचर्स ऐड होते हैं, या बोल सकते हैं सब सब ऑप्शंस होते हैं Display Settings के अंदर, सब ऑप्शंस होते हैं। उन जो भी फीचर्स होते हैं उनका यूज़ क्या है, एक्चुअली उन सब का यूजेस होता क्या है, तो उन सब के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। एक एक ऑप्शन का फुल डिस्क्राइब करके बताऊंगा क्या यूज़ है और कैसे आप उसको यूज़ कर पाएंगे और आपको उससे क्या फ़ायदा होता है। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा ही देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ देखेंगे फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ दिख रहा है डिस्प्ले वाला जो ऑप्शन है, आपको उस डिस्प्ले वाले सेटिंग के ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर मिलने वाला है ब्राइटनेस का ऑप्शन, आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा इसको ब्राइटनेस को आप एडजस्ट कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं और आप चाहें जहाँ फिक्स करना चाहें वो रखते हैं। इसमें होगा क्या, सबसे नीचे आपको मिल रहा है एडेप्टिव ब्राइटनेसेस। इसमें होता क्या दोस्तों, इसका मतलब ये है कि लाइक मैंने अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सेट कर दिया, इस जो भी मैंने सेट करा हुआ ब्राइटनेस को, अगर मैं अभी कहीं धूप में जाऊंगा या बोल सकते हैं सनलाइट में जाऊंगा तो ये उसके हिसाब से ब्राइटनेस को एडजस्ट कर लेगा, कम ज़्यादा, मुझे बार बार कम ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर मैं ये हटा दूंगा, आप देख सकते हैं अगर मैंने इसको बंद कर दिया और अगर कहीं मैं सनलाइट के उसमें जाता हूं तो मेरे को देखने में बार बार प्रॉब्लम होगी एंड मुझे वहाँ पर बढ़ाना पड़ेगा, बार बार इसको अप डाउन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर उसको ऑटो में कर दूंगा। ये मेरे यूजेस के हिसाब से मैंने इसको ऑटो में सेट कर दूंगा। तो यहाँ पर साफ साफ लिखा है clip take your brightness adjustment and apply the automatically. जैसे मैं यूज़ करता हूँ उसकी जितनी मैं लाइटिंग यूज़ करता हूँ उस लाइटिंग को डिटेक्ट करके ये उस लाइटिंग तक, मतलब जितनी मैं ब्राइटनेस यूज़ करता हूँ उस ब्राइटनेस तक ये ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेगा और मुझे बार बार उस पर क्लिक करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या बार बार एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बहुत काम का फीचर है, बहुत अच्छी चीज़ है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिलेगा ब्लू लाइट फिल्टर का। ब्लू लाइट फिल्टर भी बहुत काम का चीज़ है। अगर आप मोबाइल बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप ये ब्लू लाइट इसको यूज़ करना चाहिए। इसका फ़ायदा ये होता है कि जो रेटिन जो जो रेटिन रे, रेडियस होती है, रेटिना होता है, जो अपनी आंखों को प्रॉब्लम पहुंचाती है, जो लाइटिंग होती है, तो ये उस लाइटिंग को एडजस्ट करता है जिससे कि आपकी आंखों पे या उसकी आप, आपकी आंखों पे इफेक्ट ना पड़े, जिससे आंखों की को कुछ प्रॉब्लम ना हो। तो ये बहुत काम का फीचर है। इसके लिए मैंने यहाँ देख सकते हैं, आप चाहें तो इसको टर्न ऑफ कर लेंगे तो आपको यहाँ ज़्यादा फ़र्क दिखता नहीं, क्योंकि ये सिर्फ नॉर्मल रेटिना जो होता है, रेडियस होती है, ये मैं उसको फुल भी कर दूंगा तो आपको अब यहाँ दिख रहा होगा येलो टोन आ रही है। अब मैंने इसको नॉर्मल एडजस्ट करके रखा है, इतने में, तो इतने में भी जितनी ज़्यादा लाइटिंग होती है जो आप हार्मफुल होती है उसको कम कर देता है। यहाँ पर मैंने इसको शेड्यूल करके रखा हुआ है, आप देख सकते हैं कस्टम शेड्यूल में कि जब मैं रात में हूँ और सुबह में ज़्यादा लोग रात में मोबाइल यूज़ करते हैं तो रात और सुबह छः बजे तक, दस से ग्यारह छः बजे तक कस्टम में आप देख सकते हैं नीचे डाला हुआ है मैंने, रात दस से सुबह सात बजे तक ये आप ऑटोमेटिकली ब्लू लाइट फिल्टर को ऑन कर ले, जिससे कि मैं ज़्यादा यूज़ भी करूँ नाइट में तो मुझे इफेक्ट ना हो। तो ये भी बहुत काम का फीचर है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे आप डार्क मोड, ये तो ऑलरेडी आप जानते भी होंगे। डार्क मोड के लिए आप उसको सिंपल यहाँ पर जाएंगे, यहाँ टर्न ऑन करेंगे। टर्न ऑन करने के बाद आप देखेंगे पूरा बैकग्राउंड ब्लैक हो चुका है। यहाँ पर भी आप इसको शेड्यूल्स कर सकते हैं, आप देखते हैं turn on as a schedule, आप इसको कर सकते हैं कि आप ऑफिस में मतलब दिन के टाइम आप इसको कर लीजिए ब्लैक एंड नॉर्मल टाइम पे आप इसको कर लीजिए नॉर्मल। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलते हैं अप्लाई टू, आप इसमें वॉलपेपर में भी इसको अप्लाई कर सकते हैं कि वॉलपेपर के हिसाब से अप्लाई हो जाए, एंड कलर फिल्टर भी इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। ब्लू लाइट ऑन है इसलिए वो चल नहीं रहा, तो ब्लू लाइट को कस्टम पे है, यहाँ से इसको बंद करेंगे तो वो नीचे वाला ऑप्शन इलेवन हो जाएगा, तो आप इसमें भी ब्लू लाइट लगा सकते हैं। तो ये बहुत काम का फीचर है, ये भी बहुत अच्छा लगता है मुझे डार्क वाला। तो अभी मैं इसको बहुत कम यूज़ करता हूँ, बाकी यूज़ करने के लिए बहुत बेटर है। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन है दोस्तों स्क्रीन मोड, इसमें स्क्रीन मोड पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, विविड और नेचुरल। विविड ये होता है, इसमें बहुत सारे कलर्स मिलके कलर्स को बनाया जाता है, तो विविड मोड वो होता है। एंड नेचुरल में जो नेचुरल इफेक्ट होते हैं वो होता है। आप देखेंगे यहाँ पर आपको अंतर दिख रहा होगा। इसके लिए एक मैंने स्पेशली वीडियो बना रखी है, मैं उसका लिंक आपको आई बटन पे दे दूंगा, जिसमें पूरा डिस्क्राइब करा हुआ है एक एक चीज़ को, आप चाहें तो वहाँ पर भी इसको देख सकते हैं। आप विविड को कस्टमाइज भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, पर नेचुरल को कोई कस्टमाइजेशन नहीं होता है, तो दोनों में ये अंतर होता है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको मिलने वाला यह फॉन्ट साइज एंड स्टाइल का ऑप्शन। यहाँ पर दोस्तों होता क्या है, यहाँ सबसे पहले आपको देखेगा यहाँ फॉन्ट ऊपर आपको डेमो दिख रहा होगा। यहाँ अगर आप फॉन्ट स्टाइल पे जाएंगे तो आपको थ्री डेमो, आपको टू, एक, एक तो डिफ़ॉल्ट रहता है और दो अलग से इंस्टॉल आपको दिए रहते हैं। आप चौंसी चाहे अप्लाई कर देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर अप्लाई हो चुका है, ये अप्लाई हो जाएंगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर अप्लाई हो गया, आपको डेमो वहाँ दिख भी रहा होगा। उसके बाद आपको अलग से डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड फंड्स में जा सकते हैं। फॉन्ट्स में जाने के बाद ऑटोमेटिकली आपको सैमसंग गैलेक्सी के जो आपका स्टोर है वहाँ ले जाएगा और वहाँ से आपको बहुत सारी ऐप दिखा देगा। यहाँ से आप भी डाउनलोड करके वहाँ उसको ले सकते हैं और वहाँ उसका यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा भी और तरीके से यूज़ कर सकते हैं, तो आप वहाँ से भी इसको कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि ये जो टेक्स्ट है ये नॉर्मल है, आप इसको यहाँ से बोल्ड भी कर सकते हैं। तो पहले तो मैं कर लेता हूँ उसको लाइट में वापस नॉर्मल में, जिससे आपको ईजिली वहाँ पर समझने में कोई दिक्कत ना हो। डार्क मोड को ऑफ कर देते हैं। डार्क मोड को ऑफ करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर जैसे ही मैं इसको बोल्ड करूँगा, आप देखिए बोल्ड हो चुके हैं। तो आप यहाँ अगर आपको लगता है थोड़ी देखने में प्रॉब्लम है तो आप इसको बोल्ड भी कर सकते हैं। नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ फॉन्ट साइज का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ आप फॉन्ट को एडजस्ट कर सकते हैं अप डाउन जितनी चाहे आप ऊपर फॉन्ट लगा सकते हैं, आपको देख सकते हैं। अगर आपको प्रॉब्लम होती है देखने में या चाहते हैं आपको जूम चाहिए तो आप यहाँ से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी बाय डिफ़ॉल्ट ये 4 में रहता है और बाकी 8 पॉइंट ऊपर तक रहते हैं, आप ऊपर उसको अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, आपको स्क्रीन जूम का ऑप्शन मिल रहा है। स्क्रीन जूम का ऑप्शन होता क्या है दोस्तों, ये देखिए प्री डिफाइंड आपको ऊपर मैसेज के आइकन दिख रहा होगा। आप जैसे ही मैं यहाँ प्लस करूँगा नीचे से, आप देखिए नीचे मैं जैसे ही प्लस करूँगा तो ये जूम हो चुका है, और अगर मैं प्लस करूँगा तो और जूम हो चुका है। अगर आप चाहते हैं कि आपको जूम आउट जूम चाहिए ज़्यादा तो आप यहाँ जूम कर सकते हैं, और बाकी नॉर्मल रहता है ये माइनस बिल्कुल ज़ीरो पे। तो ये भी अगर मान लीजिए किसी को प्रॉब्लम होती है विजिंग में, विजन करने में या देखने में, तो ये उनके लिए बहुत काम का फीचर है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे फुल स्क्रीन ऐप्स। तो ये फुल स्क्रीन ऐप्स होता क्या है, choose a auto to get the best aspect ratio for each app. You can also choose full screen to force an app that can optimize to optimize to full screen to use enter screen. आप देखेंगे सारी ऐप्स में आपको दिख रहा होगा सब पे ऑटो सेट है। ऑटो सेट करने का ऑप्शन का मतलब क्या होता है कि अगर क्या होगा, ये जब भी मैं इसको इन ऐप्स को ओपन करूंगा तो फुल स्क्रीन के हिसाब से ऑटोमेटिक जो उसका रेशियो है वो एडजस्ट होके और बेस्ट क्वालिटी आपको यहाँ प्रोवाइड करेगा ऐप्स की खुलने की, और जो बोल सकते हैं उसकी जो डिस्प्ले है अच्छा क्वालिटी में आएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, आप यहाँ जाएंगे, यहाँ पर आप फुल स्क्रीन कर देंगे तो वो ऑटो में नहीं रहेगा, वो फोर्सफुली उसको बार बार फोर्सफुल स्क्रीन पे करेगा। कल कोई इश्यू होने हो भी जाएगा तो वो बार बार हैंगिंग की प्रॉब्लम देंगे, या बोलते सकते हैं जो डिस्प्ले आएगा उसका एस्पेक्ट रेशियो आएगा वो सही नहीं आएगा। तो बाय डिफॉल्ट ये ऑटो में रहती है, जो ऑटो में बेस्ट है। अगर कोई भी ऐप ऑटो पे नहीं है तो आप उसको ऑटो कर सकते हैं, तो वो भी बहुत काम का फीचर है। उसके बाद नीचे मिलने वाला है आपको स्क्रीन टाइम आउट का। स्क्रीन टाइम आउट का होता क्या है, स्क्रीन टाइम आउट वो होता है, आप देखिएगा जैसे मान लीजिए स्क्रीन मैंने यहाँ पर होल्ड कर लिया और यहाँ मैं किसी चीज़ को प्रेस नहीं कर रहा हूँ, तो after 15 seconds without any touch screen off हो जाएगी और मोबाइल लॉक हो जाएगा। आप देखिएगा स्क्रीन की तो थोड़ी डलनेट हो चुकी है और ये मेरा मोबाइल लॉक हो गया है। तो अब ये होता है स्क्रीन टाइम आउट। आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं मिनिमम 15 सेकेंड, मैक्सिमम आप 10 मिनट तक यहाँ पर सेट कर सकते हैं कि 10 मिनट तक ऑटो ऑफ ना हो। तो अगर ये आप चाहते हैं कुछ ज़्यादा ऑफ कर, ज़्यादा देर तक उसको ऊपर चलाना, तो आप इसको यहाँ से कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, मैंने Display Settings की आधी सेटिंग्स या बोल सकते हैं कुछ सेटिंग्स आपको मैंने डिस्क्राइब कर दी हैं इस वीडियो में। इस वीडियो में पूरी सेटिंग इसलिए नहीं बता पाया, अगर मैं पूरी सेटिंग्स बताया था तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती, इसलिए इस पार्ट, इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट आप जरूर देखिएगा दोस्तों। मुझे उम्मीद है कि दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें, और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है, Subscribe करना ना भूलें, और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।